कहानी शुरू होते ही हम देखते हैं कि एक फौजी जिसका नाम जोंग होता है, वह अपनी बहन और उसके बेटे को एक शिप पे ले जा रहा होता है। रास्ते में उसको एक परिवार मिलता है। वो परिवार जोंग से मदद माँगता है। जोंग उनकी कोई मदद नहीं करता। वो परिवार जोंग से बोलता है कि वो हमें छोड़ दे, मगर हमारी बेटी को ले जाए। जोंग उनकी बिल्कुल नहीं सुनता और वहाँ से चला जाता है।
अगले सीन में हम ये देखते हैं कि जोंग अपनी बहन और उसके बेटे को शिप के अंदर ले जाता है। तभी एक न्यूज़ चैनल पे हमें ये दिखाया जाता है कि एक वायरस जो शहर में तेज़ी से फैल रहा है और लोगों को संक्रमित कर रहा है, जिससे कि लोग zombie बन रहे हैं। और ये बताया जाता है कि ये वायरस koriya के एक बायो लैब से फैला है। दूसरी तरफ़ जहाँ पे जियोंग शिप में होता है, वहाँ पे भी वायरस फैल जाता है। वहाँ पे सभी लोग तेज़ी से संक्रमित हो जाते हैं। वहीं पे जियोंग की बहन और उसके बेटे को zombie मार देते हैं। अगले सीन में हम हांगकांग में ये देखते हैं कि जोंग अपनी आर्मी की नौकरी छोड़ के एक नॉर्मल लाइफ जीने लगता है। वहाँ पे एक गैंग उसको कनेक्ट करती है और उसको बोलती है, अगर वह उनका काम करेंगे तो उसको काफ़ी डॉलर मिलेंगे। इस मिशन के लिए जियोंग मान जाता है और उसको बताया जाता है, वहाँ पे एक ट्रक में डॉलर से भरे हुए कई बैग रखे हुए हैं और उसे एक टीम दी जाती है। वो सारे पेनिनसुला पहुँच जाते हैं, जहाँ पे सारे लोग zombie बन चुके होते हैं। उनको वहाँ पे ट्रक मिल जाता है। ट्रक में एक ड्राइविंग सीट पे एक zombie बैठा होता है। उसको हटाने के चक्कर में ट्रक का हॉर्न बज जाता है, जिससे कि सारे zombie उनकी तरफ़ आने लगते हैं, मगर वो लोग ट्रक लेके वहाँ से निकल जाते हैं। मगर इतनी आसानी से कभी किसी फ़िल्म में कुछ होता नहीं है। तभी वहाँ पे एक गैंग होती है, जिसका नाम सिक्स थ्री वन होता है। वो जियोंग और उसकी टीम पर हमला कर देते हैं, जिससे कि वहाँ पे शोर होने लगता है और zombie उनकी तरफ़ आ जाते हैं। उस मुठभेड़ में जियोंग की पूरी टीम मर जाती है। वहाँ एक कार अचानक से आ जाती है और जियोंग को बचा के ले जाती है। जियोंग के एक दोस्त को गैंग सिक्स थ्री वन अपने साथ ले जाती है। वह गैंग अपने कैंप में जियोंग के दोस्त को ले जाती है, जहाँ पे उसे बाकी लोगों की तरह रखा जाता है। बाकी लोगों को भी वहीं रखा हुआ था।
सिक्स थ्री वन गैंग के लोग वहाँ पे बाकी लोगों को और जियोंग के दोस्त को बहुत बुरी तरह टॉर्चर करते हैं। ये सिक्स थ्री वन गैंग वही होती है, जब ये वायरस फैल रहा होता है तो सरकार एक आर्मी के कुछ लोगों को वहाँ भेजती है ताकि वो बाकी लोगों की मदद कर सकें, मगर सरकार उनको वापस नहीं बुलाती, तभी ये लोग इस तरह से जीने लगते हैं। उस गैंग के लीडर कैप्टन सीओ होते हैं और एक सर्जेंट होता है। कैप्टन को पता चल जाता है कि ट्रक में डॉलर से भरे हुए कई बैग रखे हुए हैं और एक सैटेलाइट फ़ोन भी है। उस सैटेलाइट फ़ोन से कैप्टन सीओ कनेक्ट करते हैं और बोल देते हैं कि वह उसको सारे डॉलर दे देंगे, मगर बदले में कैप्टन को यहाँ से बाहर निकालना पड़ेगा। ये बात सर्जेंट को नहीं पता होती है। दूसरी तरफ जियोंग को होश आता है तो वो देखता है कि उसकी जिसने मदद की है वो वही परिवार है जिसको उसने पहले मदद करने से मना कर दिया था। उस परिवार में एक बुज़ुर्ग इंसान भी होते हैं जो आर्मी ऑफिसर थे। वह रेडियो के द्वारा मदद मांगते हैं। जियोंग उनको बताता है कि वो सब यहाँ से निकल सकते हैं अगर वो उनकी मदद करे। वो ये सारे डॉलर उन्हें दे देंगे और वो यहाँ से निकल जाएँगे। और वो परिवार यहाँ से निकलने के लिए जियोंग की मदद करने लगता है और सिक्स थ्री वन गैंग के इलाके में चला जाता है। जब कैप्टन को ट्रक के बारे में पता चल जाता है तो वो अचानक से एक पार्टी का ऐलान करते हैं, जिससे कि सर्जेंट को शक हो जाता है कि वैसे तो कैप्टन ने कभी पार्टी के लिए नहीं बोला था, वैसे कैप्टन बहुत कंजूसी करते थे, मगर आज कैप्टन कैसे पार्टी कर रहे हैं। जियोंग और वह परिवार उस ट्रक के पास पहुँच जाता है, तभी वहाँ पे कैप्टन सीओ आ जाते हैं और उनकी वहाँ पे लड़ाई शुरू हो जाती है। गोलियों की आवाज़ से सार्जेंट भी आ जाता है और उसको पता चल जाता है कि कैप्टन सीओ उसको धोखा दे रहा है। सर्जेंट और उसकी टीम जियोंग को पकड़ने लगते हैं। तभी जियोंग का दोस्त जिसको बंदी बना रखा था आता है और जियोंग को बचा लेता है। उस दौरान उसको गोली लग जाती है और जियोंग के दोस्त की वहीं पे मौत हो जाती है। जियोंग उस परिवार के साथ ट्रक लेके वहाँ से निकल जाता है और उसका पीछा कैप्टन सीओ और सर्जेंट करने लगते हैं। रास्ते में zombie भी शोर से उन लोगों की तरफ आ जाते हैं। उस लड़ाई में सर्जेंट और उसकी टीम को zombie पकड़ लेते हैं और ट्रक कैप्टन सीओ को मिल जाता है। कैप्टन सीओ ट्रक लेके शिप की तरफ आ जाता है। कैप्टन सीओ को खून में लथपथ देखकर वो लोग समझते हैं कि कैप्टन सीओ अब संक्रमित हो चुके हैं, इसलिए वो उसे गोली मार देते हैं। कैप्टन सीओ मरते वक्त ट्रक को गेट की तरफ खड़ा कर देता है, जिससे कि सारे zombie शिप में आ जाते हैं और बाकी लोगों को भी मार देते हैं। ये सब जियोंग देख लेता है। अब उनके पास कोई रास्ता नहीं होता वहाँ से निकलने का। उस परिवार के जो बुजुर्ग इंसान होते हैं उनके एक रेडियो सेट पर आर्मी का मैसेज आता है कि वो एक हेलीकॉप्टर उन्हें लेने के लिए भेज रहे हैं। तब तक वहाँ पे भी zombie आ जाते हैं। जियोंग उस लेडीज़ की मदद करता है जिसको उसने पहले मदद करने से मना कर दिया था। जियोंग उस लेडीज़ और उनके बच्चों की मदद करता है, मगर उस बुज़ुर्ग इंसान के गोली लगने के कारण वहाँ पे मौत हो जाती है। बाकी परिवार को जियोंग अपने साथ ले जाता है हेलीकॉप्टर की तरफ और वहाँ पे आर्मी आ चुकी होती है। आर्मी वाले उनकी मदद करते हैं और उन्हें वहाँ से निकाल ले जाते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बराबर में घंटे वाले बटन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियो आपको पता चल जाए। Thank you for watching this video.